नमस्कार, City Post live में आपका स्वागत है। मैं हूं अनुराग। पटना वासियों के लिए बड़ी खबर है। पटना वासियों ही नहीं, बिहार वासियों के लिए बड़ी खबर है, क्योंकि पटना का जो नया बस स्टैंड है अब वो अतिक्रमण मुक्त हो गया है। जी हाँ, अतिक्रमण मुक्त हो गया है। बड़ी खबर बता रहे हैं। पिछले दिनों आपको ये तमाम खबरें मिल रही थी, बार बार हम आपको हमने आपको बताया भी था, दिखाया भी था कि किस तरह से जो नया बस स्टैंड बनाया गया है। दरअसल मीठापुर बस स्टैंड था, था पटना का, उसे शिफ्ट किया गया Patliputra Bus Terminal बैरिया में बनाया गया है। ये काफ़ी बड़ा बनाया गया है ये जो बस टर्मिनल है, और यहाँ पर तमाम ज़िलों से जो बसें आएंगी या बल्कि बाहर के राज्यों से भी बस आएंगी, वो यहाँ पर पार्क होंगी। लेकिन ये तमाम जो दावे किए गए थे वो दावे जब टूटते नजर आए थे, जब मीठापुर बस स्टैंड को बंद कर दिया गया था पूरी तरह और बसों को शिफ्ट कर दिया गया था Patliputra Bus Terminal बैरिया में, और उसके बाद लगातार जाम की स्थिति बनी हुई थी। हालात ये थे कि सड़क पर जो है बसें खड़ी थी। बताया ये जा रहा था कारण कि Patliputra Bus Terminal जो है उसके अंदर सुविधाओं की कमी है, पार्किंग की कमी है, जगह सही से नहीं दिए गए हैं, व्यवस्था सही नहीं है। इस वजह से जो तमाम बसें हैं वो सड़कों पर खड़ी रहती हैं और इस वजह से लंबा लंबा जाम लगता है। तो ये जो बाईपास का इलाका था पटना का, जो गया बाईपास का जो इलाका है, वहाँ पर अक्सर जाम की स्थिति बनी हुई थी इस बस स्टैंड के शिफ्ट होने के बाद। लेकिन अब इसे पूरी तरह अतिक्रमण मुक्त करा लिया गया है और बसों को पार्किंग से मुक्त करा दिया गया है। बस जो बाहर खड़े थे वो अंदर शिफ्ट हो गए हैं, यानी बस स्टैंड में उन्हें जगह मिल गई है। मसौढ़ी रोड से लेकर मसौढ़ी मोड़ से लेकर बैरिया तक बसों की लंबी कतारें जो लगी हुई थी, अब वो कतार खत्म हो गई है। पटना जिला प्रशासन ने इसका औपचारिक ऐलान किया है। इसको औपचारिक रूप से उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल से पोस्ट किया है और वो तस्वीरें भी दिखाई हैं आपको, वीडियो भी देख रहे होंगे किस तरह से जो तस्वीरें साझा की गई हैं पटना जिला प्रशासन की ओर से। उसमें बताया गया है कि अब उस इलाके को जहां पर ये तमाम सवाल उठ रहे थे और नए बस स्टैंड पर भी सवाल खड़े हो रहे थे कि आखिर इस बस स्टैंड को इतना तामझाम के साथ बनाया गया था कि ये काफ़ी बड़ा होगा, यहाँ पर किसी तरह की मुश्किलों का सामना नहीं करना पड़ेगा, लेकिन यात्रियों को अपने बस पकड़ने के लिए काफ़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा था। लेकिन अब इस समस्या को दूर कर लिया गया है। पटना के डी एम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह पिछले दिनों एक्टिव थे और लगातार उन्होंने यहाँ पर छापेमारी की थी। जी हाँ, छापेमारी इसलिए क्योंकि उन्होंने तमाम तरह की समस्याओं को देखा था और अब इन समस्याओं को दूर करने का दावा पटना जिला प्रशासन की तरफ से किया गया है। <clears throat> जो ट्विटर पर पोस्ट किया गया है, वीडियो के साथ साथ जो लिखा गया है, हम आपको बता दें क्या कुछ बताया गया है पटना जिला प्रशासन की तरफ से। पटना जिला प्रशासन ने लिखा है, मसौढ़ी मोड़ से बैरिया तक सड़कों को बसों की पार्किंग से मुक्त कराया गया है। सभी बसों के लिए बस टर्मिनल के अंदर पर्याप्त जगह उपलब्ध करा दी गई है।
आदेश की अवहेलना करने पर बारह बसों के विरुद्ध दंडात्मक कार्रवाई कर छियासठ हज़ार पाँच सौ रुपये जुर्माना वसूला गया है और कुछ बसों को जब्त कर ट्रेन से हटाया गया है। तो जिला प्रशासन ने बड़ी कार्रवाई की है। दरअसल ये खबरें मीडिया की सुर्खियां बनी हुई थी। पिछले दिनों लगातार खबरें चल रही थी मीडिया में कि बस स्टैंड पर अतिक्रमण है और इस वजह से सड़कों पर इतना जाम लगा हुआ है कि चलना भी मुश्किल है। यात्रियों की फजीहत हो रही थी। जो बिहार के बाहर के कोने कोने से यहाँ बस स्टैंड पर पहुँच रहे थे, उनका गंतव्य तक पहुंचना काफ़ी मुश्किल हो गया था, लेकिन अब इसे दूर कर लिया गया है पटना जिला प्रशासन के द्वारा। सुखद खबर है बिहार के लिए और पटना वासियों के लिए। तो अब बस यात्रा सहज सुलभ हो सकेगी, ये हम उम्मीद कर सकते हैं। बने रहिए City Post live के साथ, तमाम खबरों से आपको अपडेट रखेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।